आपने ये कहावत तो ज़रूर सुनी होगी कि अच्छे लोगों को भगवान जल्दी अपने पास बुला लेते हैं, पर क्या आपने कभी सोचा है ऐसा क्यों होता है? क्या कारण है कि मन से साफ और दूसरों का भला करने वाला लोग पापी लोगों की तुलना में मृत्यु को जल्दी प्राप्त करते हैं? तो आज की वीडियो में हम मिलकर इसी प्रश्न का उत्तर खोजने की कोशिश करेंगे। स्वागत है आपका हमारे चैनल Bhakti Veda में। धर्म कोई सा भी क्यों ना हो, सभी में यही बताया गया है कि जिसने भी इस धरती पर जन्म लिया है उसकी मृत्यु निश्चित है। sanatan dharam की मान्यता के अनुसार बच्चे के जन्म के छठी रात को ही ब्रह्मा जी उसकी किस्मत लिख देते हैं, जिसमें उसके आने वाले कल जैसे विवाह, पढ़ाई, नौकरी से लेकर मृत्यु तक की तारीख शामिल है। और ये सिर्फ भगवान ही जानते हैं कि किस व्यक्ति की मृत्यु की तारीख कब निश्चित की गई है। अच्छे लोगों का संसार से जल्दी जाने के पीछे यूं तो कई वजह है, जिनमें से सबसे पहली वजह को समझने के लिए आपको जन्म का रहस्य समझना होगा। आप तो जानते ही हैं, व्यक्ति इस मृत्यु लोक में जो भी कार्य करता है उसका हिसाब मृत्यु के बाद यमराज को देना पड़ता है। अगर उसके पाप का पलड़ा भारी होता है तो उसे narak में यातनाएं काटनी पड़ती है, और पुण्य का पलड़ा भारी हो तो उसे स्वर्ग का सुख मिलता है, और यही चक्र कई युगों तक चलता रहता है। कोई आत्मा इंसान बनती है तो कोई जानवर के शरीर में प्रवेश करती है। ये उसके संचित कार्यों के आधार पर ही तय होता है। इसके अलावा उसे जन्म देने वाले माता-पिता के संस्कार भी उसके अंदर आते हैं। इसके बाद वो जो भी कर्म करेगा उसके हिसाब से उसे पुण्य आत्मा या दुरात्मा कहा जाता है। अब यही पुण्य आपकी मृत्यु के तारीख को भी बदल देते हैं। जिस प्रकार जेल में रह रहे कैदी का व्यवहार देखकर जज उसकी सजा कम कर देता है, ठीक उसी प्रकार भगवान भी देखते हैं कि इंसान मृत्यु लोक में जाने के बाद अच्छे कर्म कर रहा है और उसे अपने किए की सजा मिल चुकी है, और जब उन्हें ये लगता है कि अब उसे मृत्यु लोक में नहीं रहना चाहिए, तब भगवान उसे बुला लेते हैं। अच्छे लोग अपने पाप का फल जल्दी काट लेते हैं, क्योंकि भगवान के दंड विधान के अनुसार व्यक्ति को उसके किए की सजा उतनी ही दी जाएगी जितना नियम के अनुरूप हो। और दंड विधान की जिम्मेदारी संभालने वाले शनिदेव की कृपा से तो स्वयं भोलेनाथ भी नहीं बच सके, फिर हम इंसान की क्या मिसात है। इसके अलावा एक और वजह यह है कि अच्छे लोग कम उम्र में ही वो सारी चीजें हासिल कर लेते हैं जिनके लिए उन्हें धरती पर भेजा गया होता है। हिंदू धर्म की मान्यता के अनुसार भगवान हर इंसान को किसी न किसी उद्देश्य के साथ ही मृत्यु लोक में भेजते हैं।
इसीलिए जब यह उद्देश्य जल्दी पूर्ण हो जाता है तो भगवान उन्हें वापस बुला लेते हैं। अर्थात अच्छे लोगों की मृत्यु उनके अच्छे कर्मों पर ही निर्भर करती है, जब तक उन्हें मोक्ष की प्राप्ति नहीं हो जाती है। इस मृत्यु लोक में हर कोई अपनी सजा भुगतने के लिए आता है। इंसान मरने के बाद खाली हाथ जाता है, ऐसा कहना गलत है, क्योंकि तीन चीजें ऐसी है जो मरने के बाद उसके साथ जाती है। पहला, संचित कार्य, दूसरा, स्मृति, तीसरा, जागृति। इसीलिए ऐसा कभी ना कहें कि खाली हाथ आए थे और खाली हाथ जाएँगे। क्या आपने कभी सोचा है कि आपको यह मानव जीवन क्यों मिला है? तो दोस्तों, mahabharat में युधिष्ठिर महाराज ने एक प्रश्न के उत्तर में भीष्म पितामह ने यह कहा था कि मनुष्य से बढ़कर कोई जीव नहीं है। क्या आप जानते हैं कि चौरासी लाख योनियों के बाद हमें मनुष्य जीवन मिलता है और संसार के सभी प्राणियों में मनुष्य ही सर्वश्रेष्ठ है। मनुष्य जीवन का उद्देश्य वजह है कि मनुष्य में सत्य और असत्य का विवेक कराने वाले हमारे बुद्धि का होना। दुनियादारी के चक्र में ऐसे देखे जाते हैं कि हमारी बुद्ध स्मृति दायरे में सिमट कर रह जाती है। हम संसारिक सुखों को ही सब कुछ मानकर उसमें लिप्त रहने को ही अपने जीवन की सफलता और सौभाग्य मानते हैं। यही गलती हम कर जाते हैं, क्योंकि इसके अलावा कोई भी व्यक्ति यह दावा नहीं कर सकता है कि वह पूरी तरह से दुख सुखी है। सच्चाई यह है कि हमें सामान्य मानव जीवन की उद्देश्य की पूर्ति के लिए निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए। यह सच है कि भरण पोषण की ज़िम्मेदारी हमारी है और हमें इसे हर हाल में निभानी चाहिए। क्या आपको यह मालूम है कि आप कहाँ से आए हैं और आपको कितने समय या कितने सालों तक इस जगत में रहना है? इस प्रश्न का उत्तर ज़्यादातर मनुष्य नहीं दे पाएँगे। परम धाम पर पहुँचना ही मनुष्य जीवन का लक्ष्य होता है। मनुष्य जीवन का मतलब होता है एक उद्देश्य खोज लेना और अपने भीतर शांत रहना। कहा गया है मनुष्य आनंद लोक का वासी है और आनंद के परम धाम पर पहुँचना ही उसके जीवन का एकमात्र लक्ष्य भी है। इसलिए मनुष्य को इस संसार के मृग मरीचिका से निकलकर भव्य जीवन की प्राप्ति के लिए साधना के मार्ग को अपनाकर अपने गंतव्य को पहचानना चाहिए। अच्छे लोगों की मृत्यु जल्दी इसीलिए होती है। bhagvad gita के अनुसार वास्तविक जीवन का शुभारंभ इस बौद्धिक जीवन के पूरा होने के बाद होता है। दोस्तों, यह बात को स्पष्ट होती है कि हम सभी लोग इस धरती पर एक निश्चित समय के लिए कुछ विशेष कर्मों को करने के लिए आते हैं। जब हमारे वह कर्म पूरे हो जाते हैं तो हमारे जीवन के लक्ष्य पूर्ण हो जाते हैं। तब भगवान हमें इस शरीर को छोड़कर मृत्यु के आगे की यात्रा पर बढ़ा देते हैं।
अगर आपको हमारी प्रस्तुति पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।